Hello guys, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्राइमरी क्लासेस के लिए पर्यायवाची शब्द। छोटे बच्चों को कौन कौन से पर्यायवाची शब्द सिखाए जाते हैं प्राइमरी क्लासेस में। सो, सबसे पहले बच्चे को ये बताना ज़रूरी है कि पर्यायवाची शब्द कौन से होते हैं। इसलिए एक जैसे अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहा जाता है। ठीक है, जिन शब्दों का समान अर्थ होता है वो पर्यायवाची शब्द होते हैं। ठीक है, जैसे स्कूल, स्कूल को हम क्या बोल सकते हैं? विद्यालय, पाठशाला, गुरुकुल। ठीक है, ये सभी स्कूल के पर्यायवाची शब्द हैं, यानी कि समान अर्थ वाले शब्द हैं। भगवान, ईश्वर, प्रभु, परमेश्वर। अध्यापक, शिक्षक, आचार्य, गुरु। दोस्त, मित्र, मीत, सखा। घर, गृह, आलय, सदन। पृथ्वी, धरती, भूमि, धरा। पहाड़, पर्वत, शैल, गिरी। उसके बाद है आसमान, आकाश, नभ, गगन। सूर्य, रवि, भानु, सूरज। चंद्रमा, चांद, राकेश, शशि। बादल, मेघ, घन, जलधर। वर्षा, बारिश, बरसात, बरखा। ठीक है, उसके बाद है संसार, जगत, दुनिया, विश्व। सुबह, सुबह के पर्यायवाची शब्द होंगे सवेरा, प्रातः, प्रभात। दिन, वार, दिवस, वासर। शाम, सांझ, साय, संध्या। रात, रजनी, रात्रि, निशा। पानी, नीर, जल, तोय। फूल, पुष्प, सुमन, कुसुम। पेड़, तरु, वृक्ष, विटप। बाग, बगीचा, वाटिका, उपवन। बेटा, वत्स, पुत्र, सुत। आँख, नेत्र, नैन, चक्षु। सो ये वो पर्यायवाची शब्द थे जो प्राइमरी क्लास में अक्सर बच्चे को सिखाए जाते हैं, क्योंकि ये शब्द बच्चा अक्सर अपनी डेली लाइफ में सुनता है और यूज़ करता है इन शब्दों को, इसलिए बच्चा इन पर्यायवाची शब्दों को जल्दी सीख पाता है। सो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको ये हेल्पफुल लगेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए then please do like, share and subscribe. Thank you.